madhya pradesh में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी MP में 150 सीटें जीतने का दावा कर चुके हैं। कांग्रेस को लगता है कि कर्नाटक की तरह ही MP में भी वह जीत दर्ज कर सत्ता में काबिज हो सकते हैं। इसी कड़ी में कर्नाटक चुनाव के बाद अब madhya pradesh में बजरंगबली की एंट्री हो गई है। अब कमलनाथ को बजरंग सेना का चुनाव में साथ मिल गया है। madhya pradesh कांग्रेस कार्यालय में बजरंग सेना के समर्थन के बाद पूर्व सीएम कमलनाथ मंच पर भाषण शुरू करने के लिए जैसे ही खड़े हुए, कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जय जय कमलनाथ के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिस पर कमलनाथ ने कहा कि मेरे नहीं, जय जय श्री राम कहो। इसके बाद कमलनाथ ने जय जय श्री राम के नारे लगाए। इसके बाद कहा, आपने कांग्रेस का साथ देने का फैसला किया है, ये कांग्रेस का नहीं बल्कि सच्चाई का साथ देना है। आज MP में महाकाल में घोटाला, नर्मदा घोटाला, जहां देखो वहां घोटाला है। हमें संस्कृति के रक्षक बने रहना है। हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती नौजवान बेरोजगारी की है। पूर्व सीएम कैलाश जोशी के बेटे और पूर्व मंत्री दीपक जोशी ने कहा, भगवान राम परम सेवक हनुमान जी की बजरंग सेना का साथ लेकर यहाँ आए। हम संस्कृति के सेवक हैं, सनातन धर्म के सच्चे रक्षक के रूप में कोई काम कर रहा है तो madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ कर रहे हैं। आपने मुख्यमंत्री काल के पहले ही साल में कमलनाथ के एक लाख गौशालाओं उनका निर्माण कराया ताकि गौ माता शांति और सुकून से रहें। जब मैंने बजरंग सेना से बात की तो बजरंग सेना का कहना था कि हम सब लोग मिलकर उस व्यक्ति का सम्मान करना चाहते हैं। आज हमारे भारत में राजनीतिक लोग बहुत से मंदिरों के निर्माण में विधायक निधि और सांसद निधि के सहयोग देते हैं, लेकिन आपने स्वयं के पैसे से कमलनाथ के madhya pradesh के बाद बड़े बजरंगबली की प्रतिमा का निर्माण कराया है। कर्नाटक की तरह ही madhya pradesh में भी कांग्रेस के लिए दो धड़े मुश्किल खड़ी कर सकते हैं। दरअसल कांग्रेस के युवा तर्क जीतू पटवारी और पूर्व सीएम कमलनाथ के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इसकी पुष्टि इस बात से हुई है कि हाल ही में कमलनाथ MP के बड़े कांग्रेस नेताओं के साथ दिल्ली पहुंचे थे। वहीं राहुल गांधी के साथ एक बैठक होनी थी, लेकिन इस बैठक में जीतू पटवारी को नहीं बुलाया गया। ऐसे में माना जा रहा है कि जीतू पटवारी और कमलनाथ के बीच दूरी बढ़ गई है। इन दोनों की दूरी कांग्रेस के लिए चिंता का विषय है। कांग्रेस को उन्हें साथ लाना एक चुनौती बन सकता है। MP में जीतू पटवारी काफी प्रभावी नेता हैं। महाकौशल के इलाके में जहां पूर्व सीएम कमलनाथ की पकड़ मजबूत है, वहीं मालवाड़ा निवाड़ में जीतू पटवारी की पकड़ भी काफी मजबूत है। हालांकि जीतू पटवारी को राहुल गांधी का करीबी माना जाता है। राहुल और पटवारी के बीच में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान काफी करीबी देखने को मिली है। फिलहाल इस खबर में सिर्फ इतना ही। बाकी और खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए Jansatta के साथ।